नवस्कार मित्रों जय माता दी माता रानी के कृपा से आसा करते हैं आपका पूरा परिवार स्वस्थ होगा और काफी तरक़्ी कर रहे होंगे मत्रों आद की इस विडियो में हम आपको बताने वाले हैं ग्रोहों के गन्नाओं के अनुसार आने वाला समय आपके लिए कैसा रहेगा। मनुस्य के जीवर में दुख और सुख लगा रहता है। मनसे अपने कर्म के अनुसार सुखो की प्राप्ति करता है तो वहीं कर्म के अनुसार कई प्रकार के दुखो को भोगना पड़ता है और वहीं ग्रोहों के अदल बदल के कारण, ग्रोहों के प्रिवर्तन के कारण मनस दुखो जीवर में सुखो की प्राप्ति होती है तो कई प किस प्रकार और ज्यादा सफल हो सकते हैं जो लोग आपके जीवन में कई प्रकार की मुश्किलों को उस्वन्द कर रहे हैं उन्हों सभी से किस प्रकार आप छुड़का रहा सकते हैं मत्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरी तक देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले कि जनों को बैतर बना सके हैं मत्रों आज आपके रासी के स्वामी छट्टे भाव में सनी और व्रस्वति के साथ होंगे तथा चंद्रमा एकादस भाव में रहेंगे जिसकी वजह से आपको आपके भाग का पूर्ण सहयोग मिले वाला है और पूर्ण सहयोग जिस भी जाती का व्यक्ति को भाग के कमलता है उसकी रासी के गन्ना के अंसार भाग के सर्योग की मुझज़ा से आपके सभी बिगड़े कारे पूरे होते हैं और आपके जीवन में समस्त विकार के समस्याओं से आपको जुरकारा भी प्राप्त होता रहता है बत्रों आपको बताना कलपाने में सभी आप विरोध्यों पर भारी पड़ेंगे कोट कचारी से जुड़े मामलों में आपको सभलता मिलेंगी जो लोग बेरोजगार हैं कई लंबे समय से रोजगार के तलास कर रहे हैं फरन्तु फिर भी उन लोगों को बेरोजगारी का सामना करना पड़ रहा थ विरुजगारी का सामना वे लोग कई सालों से कई दिनों से कई महीनों से कर रहे थे तो उन लोगों को आज सुब समाचारों की प्रापती होंगी या तो आप खुद का विफार कर सकते हैं या तो आप किसी नई मल्तिनेशनल कंपणी में जौब पासकते हैं या आपको कोई ग बुजगार कर रहे हैं चो लोग पहले से नोक्री पे सिवाले हैं उन्हों लोगों को फी नोक्री के छित्र में बहत्रिण सफलता की प्राफ्ती होंगे यानि आप पहले से काफी ज्यादा सफल हो सखोंगे और बहत्रिण तरीके से कारे को अंजाम दे सखोंगे जिनकी वज़ आपके पर्मोशन करने का या फिर आपके सैलरी वे बुरूतरी करने का सुझाव दे सकते हैं या आप ये ओफर पासकोगे तो इसलिए आपको भागे का सयोग मिलने के कारण ये घटनाई भी ये सारी बाते की आपके जीवर में होने वाली है इसी के साथ जो लोग प्रेम प्रसंग में हैं प्रेम प्रसंग करने वालों को बताना चाहूंगा कि आज के दिन आपका बेहद ही रूमैंटिक रहेगा आप अपने जीवर में काफी ज़्यादा सुधार देख सकोगे प्रेम जीवर में चल रहे मनमुटाव आज आपके दूर होंगे सगे समवन्दी के साथ आपके रिष्टे मजबूत होंगे कारिश्यत्र में भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ति होंगे कारिश्यत्र में भी आप लाव की प्राप्ति कर सकोगे बत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आज आप बिजनस के चेत्र में कहीं विदेश यात्रा पर जाने का मुकपा सकते हैं या फिर आप इस समय अगर आपके रासी के स्वामी के चटे भाव में इस समय हो ना आपके स्वास्ट को लेकर ठोड़ा सा चिन्ता का विशे हो सकता है आपके स्वास्त इस समय थोड़ा सा आपको प्रिसान कर सकता है लेकिन यह थोड़े समय के लिए होगा आपके स्वास्त में बहुत जल्द सुधार देखने को मिलेगा और सुधार होने की वज़े से आप काफी जादा अपने आपको फूर्तिवाज महसूस कर सकोगे और आप अपने जीवन में काफी अच्छे खासे लाव की प्राप्ति कर सकते हैं कारवार के शत्र में बिगड़े वे सारे कारे बनेंगी और आपको इस समय गाड़ी सम्हल कर चलने की जुरत होंगी जी हाँ अगर आप वाहन चलाते हैं तो आपको वाहन सावधानी पुर्वग चलानी की जुरत होंगी क्योंकि वाहन चलाते समय आप जितनी भी जरूरी चीजे होती हैं वो सारे साथ लेकर चलने की खुज़त करें साथ मिले ले उसकी बात चलें आज नहीं तो आप इस समय पुलिस चेकिंग के दोरान आप पकड़े जा सकते हैं इसलिए आप सारे डोकुमेंट्स को केरकुली साथ मिले कर चलें आज आप किसी लंबी ट्रेवलिंग करने का मुखा पा सकते हैं जीवन साथी के साथ लॉंग ट्राइप पर घूमने जाने का मुखा भी प्राफ्ट कर सकोगे या किसी आप तिर्थ अस्तान की यात्रा पर कर सकते हैं तिर्थ अस्तान की यात्रा अगर आप बहुत लंबे समय से योजना बना रहे हैं बहुत लंबे समय से अगर आप कहीं जाने का फ्लान बना रहे हैं वह योजनाएं आज आपकी सफल होती भी दिख रही है घहरेलू खर्चों पर ध्यान देने की कुशस करें क्योंकि आपकी वेफुजूल के खर्चे भी इस समय काफी बढ़ रहे हैं वेफुजूल के खर्चों को कंट्रूल करने की कुशस करें वेफुजूल के खर्चे अगर करोगे तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं इसलिए वेफुजूल के खर्चों में आपको कट्रूती करने की जुरत होंगी इंकम के शित्र में बढ़ोतरी होने से आपका मन पर सर्न रहेगा और इंकम भी बढ़ेगी इसी के साथ जैसा कि मैंने आपको पहले पताया कि आपके सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है परमोसन हो सकता है आपके बॉस आपके साथ काफी पुभावित हो सकते हैं अगर आप नौकरी फैसाब आले हैं और corporate business करते हैं या नौकरी करते हैं तो दोस्तों आज की दिन आपको जो है सावधान रहने की जुरूत होंगे क्योंकि आपको कोई लाग्चन लगा सकता है आपके साथ कोई धोखा धड़ी कर सकता है इसलिए आपको अपने सहकर्मियों से सहयोगियों से और कलिक्स से भी थोड़ा सा सावधान रहने की जुरूत होंगे अगर आपको किसी पर डाउट है तो उसे विल्कुल आप सावधान रहे क्योंकि आज आपके साथ वो अच्छल भी कर सकता है आज आप अपने प्रियतम के साथ मिठी मिठी बाते कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगेगा और इसे आपका फ्रेम जीवन में तनाव भी कम होगा और आप एक दूसरे के साथ पारिवार्च समंद को काफी बहतर कर सकते हैं आज आपका भागे का साथ मिल रहा है जिससे कि आप अगर आज राजनितिक से च्छेतर से जुड़े हुए हैं तो राजनितिक से जुड़े हुए लोगों को भी आज अपार सफलता की प्राप्ती होती भी दिखाई दे रही हैं आज आपको सुख का संकेत प्राप्त होगा सुखद वाता प्रण आपके चारुतरब बना रहीगा बौधिक सुखो का आनन्द ले सुखो के और दांपत्त जीवन में आपका खुशी से भरा रहने वाला है मत्रों जो लोग और विवाहित हैं जिन लोगों के विवाह के मार्ण में कई प्रिकार की वाधाएं आ रही हैं लंबे समय से प्रियास करने के बाद भी आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है तो आज के दिन आप इस विशे में काफी सुधार हो सकता है आप गौ माता को हरा चारा किलाएं और हो सके तो आप रोटी भी गौ माता को जेने की कुशित करें ऐसे में आपके जितने भी ग्रह हैं वह सांत होंगे और आपको सहयोग करें आपके भग का आसमान में भुलंदियों को चुना साफ साफ दिखाई देगा और आपके सबी रुके हुए कारे भी पुरेट आज के दिन अपने दोस्तों और रिष्तिदारों के साथ मिलने का लुका पा सकते हैं आप पिसी पुराने दोस्तों के साथ फिरसे जुरु सकोगे और फिरसे मुलर्काइद गर सकते हैं तता अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा है बहुत लंबे समय से आप किसी कारी के पीछे पड़े हुए हैं और वह कारी बन नहीं रहा है वैसे में आज आज आपका रुका हुवा कारी फिस्टुरा होगा और कहीं से रुका हुवा धन भी आपको वापस मिल सकता है धन के शित्र में भी आपकी ब्रोत्री होंगी इन्वायत किये जा सकते हैं आप वहां जा सकते हैं आप किसी के साधी में जा सकते हैं मांगली कारिक्तर में सामित हो सकते हैं लेकिन आप वहां भी विरोधियों से सावधान रहें मित्रों, आप लोगों को आज के दिन कामकाज के सिल्सलों में कहीं लंबी दूरी की यात्रा करने पर सकते हैं, जिससे कि आपका दिन आज भागा धोड़ बढ़ा रहा करता है, एक साथ कई कामों में विवस्ताथा देखी जा सकती हैं, आप एक साथ कई कामों को करने का प्रि साथ मिलेंगे एक दो को छोड़कर आपके सारी सारी कारी बनेंगे भागे भी आपका साथ दे रहा है जिसकी वजह से नजदी की लोगों के साथ आपके समंध भी काफी अच्छे होंगे परन्तु आज वेफुजूल की भातों में अपना दिन जाया न करें वेफुजूल के च में काफी ज़्यादा देखा जा सकता है कि आपको थोड़ा सा मुश्किलों में डाल सकता है इसलिए आप सिहत को लेकर साब धान रहें खान पान पर विशेष्ध ध्यान देने की जुरत रहेगे भाग में भी उतार चड़हाव रहेगा लेकिन ये समय के साथ आपका सच्छ कुछ महत्प्रून कारे जुरुके हुए दे उनको आप धार के साथ पूरा कर सुकूगे और धार के साथ खर पुल्यास करोगे तो दोस्तों के सहीव की वजह से आपके तो सब्सक्रढ cliffhawk में सची सर्धा के साथ जयमादा दिया वच्यावस्य लिखें आपका दिनगे सब् बाब दूजनी